हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग बात करेंगे bubble sort की। तो देखिए, ये एक sorting algorithm है, उसको कैसे हम bubble sort करते हैं किसी भी array में या लिस्ट ऑफ नंबर्स में, और उसकी क्या algorithm होती है। So today we start with bubble sort. सबसे पहले हम क्या करते हैं, मान लीजिए हमने कहा कि यहाँ पे हम लिखते हैं आज का जो हमारा टॉपिक है that is called bubble sort. देखिए, सॉर्टिंग का मतलब क्या होता है? सॉर्टिंग का मतलब आप जानते हैं कि किसी कोई भी आपके पास लिस्ट ऑफ नंबर्स है, उसको एक इंक्रीजिंग या डिक्रीजिंग ऑर्डर में उसको अरेंज करना, दैट इज कॉल्ड सॉर्टिंग। तो सपोज कीजिए हमने कहा कि हमारे पास list let A is a list of number. A क्या है? A is a list of n numbers है, ठीक है। अब हमें क्या करना है कि हमें ए को इस तरह सॉर्ट करना है कि जो इंक्रीजिंग ऑर्डर में सॉर्ट करना, मतलब A one is less than A two and A two is less than A three, ऐसे आपको इंक्रीजिंग ऑर्डर में इसको सॉर्ट कर देना है। और ऐसे करते करते सबसे जो लार्जेस्ट एलिमेंट आ जाएगा वो ए एन आ जाएगा। इस तरह हमें इस लिस्ट को सॉर्ट कर देना है। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम न्यूमेरिकल वैल्यू दे के आपको बात करें कि सपोज कीजिए इनिशियली ए क्या है, इनिशियली हमारे पास कोई लिस्ट है eight four nineteen one seven thirteen four four already हम ले चुके हैं यहाँ पे, और कुछ ले लीजिए, फोर्टीन ले लीजिए और से सिक्सटीन, ठीक है। तो अब after sorting, after sorting A जो है वो हमारा एक सॉर्टेड मैनर में आ जाए, मतलब सबसे छोटी वैल्यू ए आ गया, फोर आ गया, सेवन आ गया, ठीक है, एट आ गया, उसके बाद वन थर्टीन हो गया, फोर्टीन, सिक्सटीन, नाइनटीन। इस तरह हमको इसको सॉर्टेड मैनर में आउटपुट इसका चाहिए। एलिमेंट्स देखिए कोई छूट ना, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, यस। तो हमें इस तरह इसका आउटपुट चाहिए। अब इसमें क्या होता है कि देखिए सॉर्टिंग में कई चीज़ें आपको ध्यान रखने वाली होती हैं। Actually sorting efficiently may be quite complicated, in fact there are many many different sorting algorithm. मतलब ये सॉर्टिंग का काम आप कई तरीके से कर सकते हैं, इसीलिए सॉर्टिंग की बहुत ज़्यादा या डिफरेंट टाइप की एल्गोरिथम भी है। कुछ एल्गोरिथम को हम लोग अभी डिस्कस करते हैं, या आज हम लोग जो डिस्कस कर रहे हैं वो बहुत ही simple sorting algorithm, a very simple sorting algorithm, very simple sorting algorithm आज हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, and that is called bubble sort. ये क्या कहलाता है? ये कहलाता है bubble sort, ठीक है। और इसमें देखिए जो सॉर्टिंग हमने किया है, ये तो हमने एक एग्जाम्पल के लिए आपको समझाया है कि ये इंक्रीजिंग ऑर्डर में हम सॉर्ट करते हैं। अदरवाइज आप डिक्रीजिंग ऑर्डर में भी डाटा को रीअरेंज करते हैं, दैट इज आल्सो सॉर्टिंग। अब मान लीजिए आपके पास कोई अल्फा न्यूमरल डाटा है, उसको आप अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में सॉर्टिंग करते हैं, that is also a sorting. So sorting मतलब डाटा को रीअरेंज करना इन ए प्रिस्क्राइब्ड या प्री डिफाइंड मैनर, ठीक है। अब यहाँ पे ए क्या होता है, तो actually A is a frequently a file of records and sorting A refers to rearranging the records of A so that the values of a given key are order. मतलब ए क्या होता है, एक, एक फाइल होती है रिकॉर्ड्स की और उन रिकॉर्ड्स को हम रीअरेंज करते हैं किसी पर्टिकुलर की वैल्यू पे बेस करके, और ताकि वो ऑर्डर्ड फॉर्म में हो। अब इसमें हम करते कैसे हैं, अब हम bubble sort को समझते हैं। तो देखिए bubble sort में हम क्या करते हैं, in case of bubble sort सबसे पहले हमने क्या कहा, हमने कहा मान लीजिए हमारे पास कोई लिस्ट ऑफ नंबर है, ठीक है। अभी जैसे हमने लिखा था A one, A two, up to A N, ये लिस्ट ऑफ नंबर हमारे पास सेव है कंप्यूटर की मेमोरी में। द bubble sort algorithm इस तरह काम करता है, जैसे मान लीजिए हमने कहा स्टेप वन, तो स्टेप वन में ये क्या काम करेगा कि compare A one and A two and arrange them in the desired order. फिर then compare A two and A three and arrange them in desired order. फिर ए थ्री और ए फोर को करेंगे, फिर डिजायर्ड ऑर्डर। और ये प्रोसेस हम करते जाएँगे जब तक कि ए एन माइनस वन को हम ए एन से ना कंपेयर कर लें and arrange them so that A N minus one is less than A N. यानी पहले स्टेप में हम क्या करते हैं, ए वन और ए टू को कंपेयर करेंगे और इनको हम डिजायर्ड ऑर्डर में सेट कर देंगे। डिजायर्ड ऑर्डर मतलब कि A one should be less than A two. तो इसमें ए वन और ए टू को कंपेयर करते हैं और उसके बाद इनको रीअरेंज कर देते हैं such that A, A one should be less than A two. इसी तरह फिर ए टू और ए थ्री को कंपेयर करते हैं और फिर इनको रीअरेंज कर देते हैं such that A two is less than A three. ऐसे करते करते लास्ट में हम similarly A N minus one और ए एन को कंपेयर करते हैं और इसको अरेंज कर देते हैं such that A N minus one should be less than A N. अब देखिए ये काम को करने में हमें क्या करना रहता है कि स्टेप वन में टोटल हमको एन माइनस वन कंपेरिजन्स करने लगते हैं, ठीक है। और एन माइनस वन कंपेरिजन में क्या होता है कि जब स्टेप वन कंप्लीट होता है तो जो ए एन है वो हमारा लार्जेस्ट एलिमेंट जो होता है लिस्ट में, ठीक है, वो ए एन पोजीशन पे आ जाता है, ठीक है। यानी इसी को बोलते हैं कि ये जो ए एन जो लार्जेस्ट एलिमेंट है ये बबल्ड अप हो जाता है, बबल्ड अप या सिंक हो जाता है एकदम लास्ट में जो हमारी लिस्ट है उसके अंदर, ठीक। अब स्टेप वन के बाद फिर स्टेप टू में हम क्या करते हैं, तो स्टेप टू में स्टेप टू में फिर से हम स्टेप वन को रिपीट करते हैं विद वन लेस कंपेरिजन, यानी कि फिर से हम रिपीट स्टेप वन, ठीक है, with one less comparison, one less comparison, यानी इसमें जो लास्ट एलिमेंट आता है हमारा वो वो कंपैरिजन, लास्ट कंपैरिजन होता है हमारा ए एन माइनस टू और ए एन माइनस वन का, इसका कंपैरिजन होता है और इनको फिर रीअरेंज कर देते हैं हम सच दैट किस तरह रीअरेंज करते हैं कि ए एन माइनस टू जो है वो हमारा लेस देन रहता है ए एन माइनस वन से। अब इसमें क्या होता है कि इसी तरह ए एन माइनस वन भी जो है सेकेंड लार्जेस्ट एलिमेंट रहता है ये वाला, और ये भी बबल्ड अप होके किनारे हो जाता है। इसी तरह फिर स्टेप थ्री को हम करते हैं दोबारा से, फिर से step step repeat step one with, ठीक है, two fewer two fewer comparison. तो यानी अब इसमें लास्ट में जो एलिमेंट रहते हैं वो रहते हैं ए एन माइनस थ्री और ए एन माइनस टू को कंपेयर करते हैं, और जो इसमें जो लार्जेस्ट एलिमेंट होता है वो फिर हमारा बबल्ड अप हो जाता है। ठीक है, और ये इस तरह कंपेयर करते हैं कि ए एन माइनस थ्री जो है should be less than A N minus two. ठीक, तो ये भी बबल्ड अप हो जाता है। तो इन्हीं स्टेप्स को हम करते करते जब लास्ट में हम स्टेप एन माइनस वन करते हैं तो क्या होता है कि compare A one with A two, तो लास्ट में हमारे पास केवल कंपेयर ए वन और ए टू रह जाता है एंड ए टू, और उनको अरेंज इस तरह करते हैं and arrange them so that A one should be less than A two, इस तरह कर दें। इसका मतलब क्या होता है कि after n minus one steps the list will be sorted in increasing order. The list will be sorted in increasing order. तो इस तरह से लिस्ट हमारी जो है एन माइनस वन स्टेप्स के बाद इंक्रीजिंग ऑर्डर, ऑर्डर में सॉर्ट हो जाती है। अब इसमें क्या होता है कि the process of sequentially travelling through all or part of a list is frequently called a pass. So each of the above step is called a pass. तो जो हमने स्टेप वन स्टेप टू लिखा हुआ है कायदे से this is called a pass, यानी पहला पास दूसरा pass, so this is called a pass. ठीक, तो इस तरह से bubble sort किया जाता है। इसका मतलब क्या हुआ, इसमें ये चीज़ क्लियर है कि the bubble sort algorithm requires n minus one passes where n is the number of input item. इसका, इसका मतलब ये हो गया कि जो bubble sort algorithm है उसमें एन माइनस वन पासेस की ज़रूरत पड़ती है, जहाँ पे एन क्या है, n is the number of, number of input items, यानी जितने आइटम हैं उससे एक कम बार हमको पास करना पड़ेगा। अगर दस आइटम है तो हमें नौ पास करना पड़ेगा, अगर बीस आइटम है तो हमें उन्नीस बार जो है पास करना पड़ेगा। तो ये बेसिक कॉन्सेप्ट है bubble sort algorithm का। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम एक न्यूमेरिकल एग्जाम्पल लेके, एक मैथमेटिकल एग्जाम्पल लेके bubble sort algorithm आपको सॉल्व करके दिखाते हैं, और मोस्ट प्रॉब्ली उसकी एल्गोरिथम भी हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। तो आई होप कि आपको bubble sort algorithm का बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। अगर इसके रिगार्डिंग कोई डाउट या कन्फ्यूज़न है तो कमेंट लाइन में कमेंट करके पूछिए। और अगर वीडियो कंटेंट पसंद आ रहा है तो वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको टाइम से मिल सके। Thank you.